Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 28th of July 2021. तो गाइज आज है तारीख 28 जुलाई 2021 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है असम को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, प्लस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखना कि असम के आसपास कौन से स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे। अच्छे से मैप में देखने के बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो चुका है और आपको इसके बारे में मालूम होना चाहिए। तो चलो शुरुआत करते हैं। ये आज का सबसे पहला आर्टिकल। कल हमने एक छोटा सा आर्टिकल डिस्कस किया था, आपको मालूम होगा कि जो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर हैं येदियुरप्पा, उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया है। अब उनका रेजिग्नेशन हो चुका, तो उसके बाद ऑब्वियस सी बात है एक नए चीफ मिनिस्टर आएंगे। तो बिल्कुल यहाँ पे नए चीफ मिनिस्टर आ रहे हैं, उनका नाम है बसवराज बोम्मई। तो यहाँ पर इसी के रिगार्डिंग एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, बट जो इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर बताई नहीं गई है, मैं आपको बता देता हूँ, कोई बात नहीं। देखो यहाँ पर आपको ध्यान ये देना है, ये जितनी भी प्रोसेसिंग हुई है कि यानी कि जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने रेजिग्नेशन दिया, फिर दूसरी तरफ जो गवर्नर है उन्होंने एक नए सीएम को चूज़ कर लिया है, तो ये सब कौन से आर्टिकल के अंदर हुआ है, तो यहाँ पर ये आपको देखने को ये मिलेगा ये आर्टिकल 164 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर ये सारी चीज़ें मेंशन्ड है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब इसी आर्टिकल के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो पहले वाले कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर थे उन्होंने रेजिग्नेशन दिया है, और इसी आर्टिकल के अकॉर्डिंग क्या हुआ है कि जो ये नए चीफ मिनिस्टर हैं इनको चूज़ किया गया है गवर्नर के द्वारा। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर यही इन्फॉर्मेशन छोड़कर बाकी सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, और ये जो आर्टिकल वाली इन्फॉर्मेशन है ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी एग्जाम के लिए। Then उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो एक छोटा सा आर्टिकल है, यहाँ पे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं हमारे एग्जाम के लिए। देखो जहाँ पे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा बट डेफिनेटली मैं ज़्यादा जोर देने वाला हूँ, प्लस वहाँ पर मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करवाता हूँ, जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा जो कि बहुत पहले से न्यूज़पेपर एनालिसिस को देख रहे हैं इस चैनल के। तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं इस आर्टिकल के अंदर, तो बेसिकली वैक्सीनेशन को लेकर चर्चा हो रही है कि जो बच्चे हैं उनके लिए वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवाई जाएगी एज अर्ली एज अगस्त। तो अगस्त में यहाँ पर कोशिश ये है कि चिल्ड्रन के लिए भी वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया जाए, और ये स्टेटमेंट दिया गया है हमारे हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया जी के द्वारा। तो इसके बारे में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। प्लस इनके द्वारा कहना यह है कि आने वाले टाइम पर हम लोग वैक्सीनेशन को काफ़ी ज़्यादा रैंप अप करने वाले हैं और ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी है।
तो जो बच्चों की एज होने वाली है वो 12 से 18 साल की होने वाली है, इनको भी वैक्सीनेशन प्रोवाइड किया जाएगा। और बाकी जो एज कैटेगरीज के अंदर जो वैक्सीनेशन है वो जैसा चल रहा है वो चलता रहेगा। और आने वाले टाइम पर अगस्त में कोशिश ये रहेगी कि 15 करोड़ वैक्सीन के डोजेस को एडमिनिस्टर किया जाए, जो कि एक बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा अगर ऐसा हम लोग कर लेते हैं तो। आने वाले टाइम पर इसको और भी बढ़ाया जाएगा ताकि हम लोग इंडिया को जल्द से जल्द कोविड फ्री बना सकें। ठीक है, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। होगा क्या, ये आने वाले टाइम पर इसके ऊपर बहुत सारे आर्टिकल्स और देखने को मिल जाते हैं, तो यहाँ पर बेस क्लियर होगा तो आने वाले आर्टिकल्स भी हम लोग को अच्छे से समझ में आने लगेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल आता है जहाँ पर चर्चा हो रही है, राकेश अस्थाना नाम है, अपॉइंट करे गए हैं दिल्ली पुलिस कमिश्नर के तौर पर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इनका नाम है मिस्टर अस्थाना, लगभग 1984 के बैच के आईपीएस ऑफिसर रह चुके हैं, रिटायर हो गए थे इकतीस जुलाई को। नाउ अब जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के ऑर्डर के अकॉर्डिंग यहाँ पर मिस्टर अस्थाना यहाँ पे जो सर्व कर रहे थे as a director general border security force, अब ये ज्वाइन करेंगे दिल्ली पुलिस कमिश्नर। ठीक है, तो यहाँ पर इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, दिल्ली पुलिस कमिश्नर के तौर पर एक नए यहाँ पर कमिश्नर आ चुके हैं, इनको अपॉइंट कर लिया गया है। देन उसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है, बट ये आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका हम लोग जो इस्तेमाल है वो मेंस आंसर राइटिंग में कर सकते हैं, प्लस जो है हम लोग इससे में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसका आर्टिकल का लेना देना मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। हुआ क्या है, देखो एक डेटा आया है जिसमें पता ये चला है लगभग 21.5 मिलियन जॉब्स लॉस्ट हुई हैं कहाँ पर, टूरिज्म सेक्टर के अंदर। ऑब्वियसली बात आप इसको काफ़ी हद तक रिलेट कर चुके होंगे इस हेडिंग को पढ़कर। जो टूरिज्म सेक्टर है, जो कि हमारे मॉन्यूमेंट्स वगैरह हैं जहाँ पर लोग घूमने आते हैं, अब ऑब्वियसली बात है यहाँ पर इस कैटेगरी के अंदर भी बहुत सारी जॉब्स होती हैं। अब क्या है, इसमें से इतनी सारी जॉब्स लॉस्ट हो चुकी है, नंबर है 21.5 मिलियन। इसके पीछे का कारण सिंपल सा है, वो है कोविड नाइन्टीन प्लस लॉकडाउन, जिसकी वजह से ये टूरिज्म सेक्टर एकदम से रुक गया है और इन जॉब्स का लॉस देखने को मिला है। उसके बाद हम लोग बात करें, ये जो टूरिज्म इंडस्ट्री है ये काफ़ी बुरी तरह से हिट हुई है इस पैंडमिक के तौर पर। सबसे बुरी तरह से हिट होने वाली इंडस्ट्री यही है, टूरिज्म सेक्टर है। और मैंने आपको बताया कितनी जॉब्स यहाँ पे लॉस्ट हो चुकी हैं। और इनफैक्ट यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये जो जॉब्स हैं इनसे काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कि बेरोज़गारी वगैरह बढ़ी है, ऑब्वियस ही बात है। देन उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो क्वार्टर वन है, क्वार्टर टू है, क्वार्टर थ्री है, इन क्वार्टर्स के अलग अलग क्वार्टर्स के अंदर जो है जॉब्स अलग अलग तरीके से गई हैं। जैसे कि क्वार्टर वन के अंदर 5.2 मिलियन जॉब्स गई, ठीक है, क्वार्टर टू के अंदर 1.8 मिलियन जॉब्स, क्वार्टर थ्री के अंदर भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि काफ़ी सारी जॉब्स गई हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप यहाँ पे प्लस यहाँ पे बताया ये गया कि अगर हम लोग 2019-20 से कंपेयर करें तो 2019-20 में भी हमारा जो जो जॉब लॉस थी वो तो हुई थी, लेकिन फिर भी इतनी नहीं हुई थी। कोविड की वजह से ये सेक्टर ज़्यादा बुरी तरह से हिट हो चुका है। और आपको मालूम होगा इस टूरिज़्म सेक्टर से कल भी हमने एक आर्टिकल पढ़ा था जिसमें यहाँ पे ये बोला गया जो रेवेन्यू है वो बहुत ज़्यादा गिर चुका है इस पूरे के पूरे टूरिज़्म सेक्टर का। ठीक है, रेवेन्यू पता नहीं कितना, लगभग मैंने आपको बताया था कि पैंडमिक से पहले रेवेन्यू पर ईयर का 300 समथिंग करोड़ हुआ करता था, लेकिन पैंडमिक के बाद जो ये सिचुएशन है वो 40 करोड़ के आसपास रेवेन्यू देखने को मिला है। तो ये छोटे छोटे इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आप कह सकते हो पैंडमिक से क्या नुकसान हुआ है, टूरिज्म सेक्टर के अंदर क्या नुकसान हुआ है, उसमें आप लोगों ने वो पॉइंट ऐड किया। देन उसके बाद यहाँ पर जहाँ पर भी आपने नोट्स बना रखे हैं उसमें एक पॉइंट यहाँ पे इस आर्टिकल का ऐड कर दिया है। ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पर ऐड करना नहीं बनता है क्योंकि ऑब्वियसली बात है यहाँ पे आपको थोड़ी सी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है, ठीक है। अपने आंसर को एक तरीके और ऑथेंटिक बनाने के लिए आपको फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन चाहिए प्लस डेटा चाहिए, तो आप लोग इसका इस्तेमाल डेफिनेटली कर सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ ये है एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। ये इस टाइप का आर्टिकल अभी दो दिन पहले भी न्यूज़ में था, आपको मालूम होगा रमप्पा टेम्पल के बारे में हमने एक एक चीज़ कवर करी है। इनफैक्ट जो आज का डेली करंट अफेयर वाला वीडियो है जो मॉर्निंग में अपलोड होता है, बाय द वे उसको जाकर ज़रूर देखा करो, वहाँ पर भी मैं डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करता हूँ। तो रमप्पा टेम्पल को अभी हाल ही में वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया गया था। अब क्या हुआ है, अब धोलावीरा को जो कि गुजरात के अंदर देखने को मिलता है तो उसको भी एक वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर इंक्लूड कर लिया गया है। मतलब पिछले दो से चार दिनों में हमारे पास दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स देखने को मिल गई हैं। क्वेश्चन यह है टोटल कितनी हो चुकी हैं, तो यहाँ पर ये जो हमारा धोलावीरा है गुजरात के अंदर, ये चालीसवीं इंडियन साइट है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर, तो इसके बारे में आपको ध्यान देना है, ठीक है। और यहाँ पर देखो मैं आपकी आपको छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन बताता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और UPSC ने इस टाइप के क्वेश्चन पहले बहुत ज़्यादा पूछे हैं। ये जो पूरा का पूरा आर्टिकल है ना, ये आपका जो है GS paper one art and culture के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आपने नितिन सिंघानिया पढ़ी होगी आर्ट एंड कल्चर के लिए, तो वहाँ पे आप लोगों ने जब एक चैप्टर पढ़ा होगा तो उसके पीछे क्वेश्चन देखे होंगे। तो जब हम लोगों ने बहुत सारी, जब इंडस वैली सिविलाइजेशन था, ठीक है, इसमें जैसे बहुत सारी साइट्स मिल गई थी धोलावीरा, ठीक है, इस मोहनजोदाड़ो, और भी बहुत सारी जब साइट्स मिली तो इनकी इनके अंदर बहुत सारी फाइंडिंग्स मिली थी, मतलब बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली थी। तो UPSC ने मैचिंग के तौर पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रखे हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, जैसे धोलावीरा है, धोलावीरा के अंदर क्या क्या सामान मिला था बहुत पहले, तो वहाँ पे सामान दे रखा है, तो आपको करेक्ट सामान पे मैचिंग करना है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस पहले बहुत पूछे गए हैं, मैं आपको बताता हूँ आगे। तो यहाँ पे क्या हुआ है कि चालीसवीं इंडियन साइट आ चुकी है जो कि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर ये इंक्लूड हो चुकी है, नाम है धोलावीरा। हालांकि इसको बहुत पहले ये रिकग्निशन मिल जाना चाहिए था, बहुत टाइम लग गया इसके अंदर, लेकिन फिलहाल फाइनली जो है यहाँ पर इसको रिकग्निशन ये मिल चुका है। अब मैंने आपको बताया ये जो धोलावीरा साइट है गुजरात के अंदर देखने को मिलेगी, हमने देख लिया। क्वेश्चन ये है, ये यहाँ पर ये वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट क्या है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स क्या होती हैं, पहले हम लोग इसको समझते हैं ताकि हमारा बेसिक भी क्लियर हो जाए। वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में बात करें तो बेसिकली यहाँ पर एक प्लेस होता है, एक जगह होती है जिसको इस लिस्ट के अंदर डाला जाता है। अब ये लिस्ट बनाई गई है वर्ल्ड हेरिटेज साइट की। अब इस लिस्ट को मेंटेन कौन करता है, तो मेंटेन करने के लिए एक प्रोग्राम है इंटरनेशनल वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम। अब इस प्रोग्राम को कौन चलाता है, इस प्रोग्राम को चलाने के लिए एक कमेटी है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी।
ओके, इस प्रकार से यहाँ पे प्रोग्राम चलता है। अब यहाँ पे कोशिश ये रहती है कि दुनिया भर के अंदर जो भी एक ऐतिहासिक से जुड़ा हुआ, हमारे इतिहास से जुड़ा हुआ कोई भी साइट है, ठीक है, तो उसको यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज का स्टेटस दिया जाए। और इससे होता क्या है, जिस भी हम लोग साइट को वर्ल्ड हेरिटेज का स्टेटस दे देते हैं, जैसे कि अभी यहाँ पर धोलावीरा को यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर डाला गया, इसको एक आइडेंटिफिकेशन मिलेगी एक वर्ल्ड लेवल पर, ठीक है, दुनिया भर में यहाँ पे पहचाना जाएगा, प्रोटेक्शन मिलेगी इस पूरे पर्टिकुलर एरिया को, यानी कि एक तरीके से यहाँ पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई जाएगी, प्रिजर्व प्रिजर्व किया जाएगा यहाँ के जो कल्चरल थिंग्स हैं उनको। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें होती हैं, तो इसके बारे में आपको ध्यान देना, एक प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करवाई जाती है। प्लस देखो, जिस भी कंट्री के पास सबसे ज़्यादा ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स होती हैं तो वो क्या होगा, वहाँ पे टूरिज्म सेक्टर भी काफ़ी हद तक बढ़ता हुआ नजर आएगा और टूरिज्म सेक्टर से मतलब रेवेन्यू काफ़ी हद तक हम लोग जनरेट कर सकते हैं। अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हो, जो हमने कल आर्टिकल डिस्कस किया था कि एक साल में हम लोग लगभग 300 करोड़ से ऊपर का रेवेन्यू जनरेट कर रहे थे सिर्फ और सिर्फ टूरिज्म सेक्टर से। पैंडेमिक के बाद से यहाँ पर ये काफ़ी हद तक गिर चुका था, तो यहाँ पर ये चीज़ हो गई। देन उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बताया क्या काम होगा, जैसे कि साइट को वर्ल्ड हेरिटेज का स्टेटस मिल चुका है तो इसको एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाई जाएगी। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये जो हेरिटेज साइट्स होती हैं ये तीन टाइप्स की आपको देखने को मिलेंगी। एक होती है कल्चरल हेरिटेज साइट्स, दूसरी होती है नेचुरल हेरिटेज साइट्स और तीसरी होती है मिक्स्ड हेरिटेज साइट्स। तो पहले हम लोग समझेंगे ये कल्चरल हेरिटेज साइट्स क्या होती हैं। तो यहाँ पर देखो, जो कल्चरल हेरिटेज साइट्स के अंदर आता है वो हमारी हिस्टोरिक बिल्डिंग्स होती हैं, इतिहास से जुड़ी हुई जो भी बिल्डिंग्स हो गई, टाउन साइट्स हो गई, या फिर कुछ और इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट्स हो गई, तो ये सारी चीज़ें हो गई, या फिर मॉन्यूमेंटल स्कल्पचर्स हो गए, पेंटिंग हो गई पुरानी पुरानी, वो सब यहाँ पे कल्चरल हेरिटेज साइट्स के अंदर आएंगी, जो भी हमारी संस्कृत विरासतें हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग बात करें नेचुरल हेरिटेज साइट्स की, तो ये सिर्फ और सिर्फ नेचुरल एरियाज तक ही रिस्ट्रिक्ट रहती हैं। नेचुरल एरियाज जो भी हैं, जो प्रकृति की देन है, उसको यहाँ पर एक तरीके से क्या होता है, वर्ल्ड नेचुरल साइट्स के अंदर इंक्लूड किया जाता है। देन उसके बाद मिक्स्ड हेरिटेज साइट्स होती हैं, इसके अंदर क्या होता है, दोनों ही कंपोनेंट देखने को मिलते हैं, प्लस नेचुरल प्लस कल्चरल, ये दोनों ही जो कि जिसके अंदर होते हैं वो यहाँ पर मिक्स्ड हेरिटेज साइट्स कहलाती है। इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि देखो यहाँ पर मैंने टेलीग्राम पर एक पिक्चर शेयर किया है। ये जो पिक्चर है आपके जो Indian art and culture book है नितिन सिंघानिया की, उसी बुक से यहाँ पे पिक्चर लिया गया है। धोलावीरा के बारे में यहाँ पे मैंशनड है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे धोलावीरा जो कि गुजरात के अंदर है, यहाँ पे जब खोज करी गई थी तो क्या-क्या मिला था, आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन के दौरान क्या-क्या मिला था। एक जाइंट वाटर रिजर्वायर मिला था, बड़ा सा रिजर्वायर मिला, ठीक है। वाटर हार्नेसिंग सिस्टम, स्टेडियम था, डैम था, एम्बैंकमेंट थे बहुत सारे, और इंस्क्रिप्शंस थे, मतलब कि इंस्क्रिप्शन मतलब बहुत, मतलब किसी चीज़ से गाड़ गाड़ कर काफ़ी कुछ लिखा गया था, ठीक है। दस बड़े बड़े साइज़ के साइन देखने को मिले थे, एक एडवर्टाइजमेंट बोर्ड की तरह यहाँ पर कुछ इस प्रकार के साइन थे, ऐसे करके साइंस वगैरह देखने को मिले थे। तो यहाँ पर क्या था, ये बहुत पहले हम लोग को ये चीज़ें धोलावीरा के अंदर आ, मतलब ये सब हुआ होगा धोलावीरा के अंदर, तो अपना आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन के दौरान ये सारी चीज़ देखने को मिली थी। तो दो, दो, धोलावीरा जो है यहाँ पर बोला यह जाता है कि लगभग साढ़े चार पाँच हज़ार साल पहले यहाँ पर लोग रहा करते थे, ठीक है। वो सब यहाँ पे ख़त्म हो चुका है फ़िलहाल। अब ख़त्म हो चुका है तो वहाँ पे आप कह सकते हो खुदाई के दौरान ये सारी चीज़ें मिलती रहती हैं, उनकी जगह मिलती है और भी बहुत सारा जिस प्रकार से वो रहते थे उनका रूम वगैरह ये सारी चीज़ें हम लोग को मिलती रहती हैं। तो ये धोलावीरा का एक व्यू है, इसको आप लोग देख सकते हो, ठीक है। ये इस प्रकार से दिखाई देता है। I hope आप इसको समझ गए होंगे। आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन करके जहाँ भी नोट्स बना रहे हो डेफिनेटली इसके ज़रूर बनाना। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की। तो यहाँ पे चर्चा हो रही है ओबीसी का जो कोटा इशू है इसको रिजॉल्व किया जाएगा, खासकर जो मेडिकल सीट्स है मेडिकल कॉलेज के अंदर उसके उसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात करी गई है हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। तो देखो बोला यह गया है कि देखो ये लगातार जो डेवलपमेंट हो रहा है इसमें जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने ये बोला है कि जो ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं इनको लेकर एक रिजर्वेशन इशू चल रहा था इस मेडिकल सीट्स को लेकर, ठीक है, जो भी यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं वहाँ पर। तो अब ये जो इशू है इसको रिजॉल्व किया जाएगा, वहाँ पर एक तरीके से कोटा रखा जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखना यह है दिक्कत क्या थी। तो आज के टाइम पर जो ये कंडीशन है इसमें क्या है, 15% जो है अंडर ग्रेजुएट हैं, 50% जो है पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स आपको देखने को मिलेंगी इन मेडिकल कॉलेजेस के अंदर, ठीक है। अब क्या है ये हर कोटा के लिए है। देखो जो ये एडमिशन है ये शेड्यूल्ड कास्ट शेड्यूल्ड ट्राइब्स यहाँ पर इसमें इन दोनों के लिए रिजर्वेशन ऑब्वियसली बात दे रखा है, लेकिन ओबीसी के लिए रिजर्वेशन यहाँ पर नहीं है। तो उसी को लेकर हमारे प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि देखो यहाँ पर डिमांड काफ़ी लंबे समय से आ रही है ओबीसी स्टूडेंट्स के द्वारा कि इस चीज़ को रिजॉल्व किया जाए और ओबीसी कैटेगरी के अंदर भी यहाँ पर रिजर्वेशन रखा जाए। तो उसी के ऊपर यहाँ पर काम किया जाएगा और इस पूरे मुद्दे को सुलझाया जाएगा, मतलब कि रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो इसके बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। देन उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो अब आपको मालूम होगा तो जो यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं एंथनी ब्लिंकन, ये हैं इंडिया के विजिट पर। हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के साथ बातचीत चल रही है, प्लस हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ बातचीत होगी। अब जो है यहाँ पर जो भी बातचीत चल रही है, इस बातचीत के दौरान एक मीडिया नेटवर्क है और मीडिया नेटवर्क ने बोला यह है कि एंथनी ब्लिंकन से वो चाहते हैं कि एंथनी ब्लिंकन जाकर भारत के साथ प्रेस फ्रीडम का मुद्दा भी उठाएं, ठीक है। प्रेस फ्रीडम का मुद्दा ये उठाएं मतलब कि इंडिया के अंदर जो भी फ्रीडम है, खासकर प्रेस फ्रीडम है, उसको एक तरीके से इतना इंडिपेंडेंस देखने को नहीं मिलेगा, उसको फ्रीडम इतनी देखने को नहीं मिलेगी जो भी हमारे मीडिया है, ठीक है। मीडिया खासकर यहाँ पे बोला जाए तो एक तरीके से जो मीडिया है वो सही से ऑपरेट नहीं कर पाती है, प्लस बहुत सारे जर्नलिस्ट के ऊपर अटैक होता है, बहुत सारे जर्नलिस्ट को अरेस्ट किया जाता है, बहुत सारे जर्नलिस्ट की डेथ हो जाती है, लीगली हैरेस करे जाता है। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये मुद्दा भी यहाँ पर state secretary of state Antony Blinken के द्वारा उठाया जाए, ऐसा यहाँ पर बोला जाए। उसके अलावा बहुत सारी बातें और होने वाली हैं, जैसे कि यहाँ पर ह्यूमन राइट्स के ऊपर देखते हैं बातचीत होती है, यानी क्योंकि एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है, क्योंकि जो यूएस है वो चाहता है कि इंडिया के साथ वो ह्यूमन राइट्स इशू जो भी हैं उसके ऊपर चर्चा करे, प्लस पेगासस स्पाईवेयर के ऊपर चर्चा करे, अफगानिस्तान क्राइसिस के ऊपर चर्चा करे, देन उसके बाद दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो कोऑपरेशन है, वैक्सीनेशन है, ठीक है, इन सब मुद्दों के ऊपर ये चर्चा हो रही है, तो इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, देन आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे आते हैं पेज नंबर टेन के ऊपर, तो एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, Supreme Court mulls PM CARES fund for orphans. अब देखो यहाँ पे क्या है, आपको मालूम होगा कि अभी हाल ही में हुआ क्या है, जो पीएम केयर्स फंड है इसका एक और इस्तेमाल किया जाएगा ऐसा बोला गया है। पहली बात तो आपको समझना ही है पीएम केयर्स फंड क्या है, तो पीएम केयर्स फंड को क्यों लाया गया था आपको मालूम होगा कि देख, देखो एक चीज़ ये बताना इसकी फुल फॉर्म क्या है पीएम केयर्स की, मैं काफ़ी बार इसके बारे में बता चुका हूँ, नोट्स वगैरह मैं ऑलरेडी बहुत बार प्रोवाइड करवा चुका हूँ, तो इसकी फुल फॉर्म बताना मैं आपको एग्जैक्टली बताता हूँ। देखो ये जो पीएम केयर फंड है कोविड के टाइम पर लाया गया ताकि जो कोविड से टैकल किया जा सके, और इसके अंदर क्या होगा, जो आम जनता है, आप हो मैं हो, हम लोग मिलकर क्या करेंगे, डोनेशन देंगे इसके अंदर, ठीक है, डोनेट करेंगे। और उस टाइम पर जैसे पीएम केयर फंड्स आया था तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा डोनेशन आया भी था, ठीक है, एग्जैक्टली टू द पॉइंट नहीं मालूम है, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा डोनेशंस आए थे इस पीएम केयर फंड के अंदर। अब यहाँ पे देखो पीएम केयर फंड क्या कोविड तक सीमित रहने वाला है, तो ऐसा नहीं है, आने वाले टाइम पर कोई और इस प्रकार का नेचुरल डिजास्टर अगर देखने को मिलेगा तो वहाँ पर भी इस पीएम केयर फंड का इस्तेमाल होगा, डोनेशन जाएगा, प्लस जो है क्या होगा फिर उस फंड का उस पर्टिकुलर बीमारी या फिर कोई भी नेचुरल डिजास्टर्स है उससे लड़ने में यहाँ पर मदद करेगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पर क्या है, कोविड से जो देखो कोविड से कितनी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, बहुत ज़्यादा, लेकिन अब यहाँ पर क्या है ना, बहुत सारे बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत सारे बच्चे अपने माता पिता को खो चुके हैं इस कोविड से, ठीक है, बहुत सारे बच्चे एक तरीके से जिन बच्चों के जो भी केयर टेकर करता है उनके गार्जियन हो गए, ठीक है, तो भी कोई भी लोग हो गया जो कि उन बच्चों का ध्यान रखते थे, उनकी अगर डेथ हो गई है, ठीक है, कोविड की वजह से, तो उनको जो है यहाँ पर पैसा प्रोवाइड किया जाएगा, एक फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाएगा। बोला यह जा रहा है लगभग पिछहत्तर हज़ार चिल्ड्रंस हैं जो कि ऑर्फेंड हैं, जो कि एक तरीके से आप कह सकते हो जो कि अपने पेरेंट्स को खो चुके हैं, ठीक है, अबेंडेंड है और अपने पेरेंट्स को खो चुके हैं कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के दौरान में। तो आप कह सकते हो कि इन लोगों को कहीं ना कहीं हेल्प प्रोवाइड करवाई जाएगी और हेल्प में काफ़ी हद तक लगभग दस लाख रुपए तक अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा। प्लस इनके जो भी छोटे बच्चे हैं उनके एजुकेशन के ऊपर पूरा फोकस किया जाएगा, एजुकेशन इक्विपमेंट्स के ऊपर यहाँ पर सरकार ध्यान देने वाली है, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोग अपने मेन्स के पर्सपेक्टिव से ध्यान रख सकते हो। यहाँ पर आपको मेंशन करने में काफ़ी ज़्यादा एक बदलाव देखने को मिलेगा। देन उसके बाद बात करते हैं पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। यहाँ पे एक आर्टिकल आता है, चर्चा हो रही है जो चाइना का सी है, ठीक है, चाइना सी जिसको हम लोग आप कह सकते हो साउथ चाइना सी बोला जाता है। यहाँ पर जो चाइना किसी का क्लेम है ना, उसका कोई बेसिस नहीं है, ऐसे यहाँ पे बोला है यूएस ने। तो एक तरीके से पेंटागन चीफ है लॉयड ऑस्टिन, इनका कहना यह है कि जो बीजिंग का यानी कि जो चाइना का क्लेम रहता है साउथ चाइना सी के ऊपर, इसका कोई बेसिस वगैरह देखने को मिलेगा नहीं इंटरनेशनल लॉ के ऊपर, और अपना एग्रेशन ये ऐसे ही बेवजह दिखाता रहता है। बहुत सारी कंट्रीज़ के ऊपर अपना यहाँ पे कंट्रोल दिखाता है, जो कि साउथ चाइना सी के अंदर ये कंट्रीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी।
अगर मैं आप लोगों को मैप में दिखाऊं साउथ चाइना सी, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये है चाइना, और इधर से आप लोग नीचे देख पाओगे यहाँ पर ये वाला एरिया बेसिकली इसको साउथ चाइना सी ये बोलता है। इसके आसपास जो भी नेशंस हैं जैसे कि वियतनाम हो गया, देन उसके बाद यहाँ पर फिलीपींस हो गया, इनसे हमेशा से ही जो है चाइना के डिस्प्यूट रहे हैं इस पूरे के पूरे सी को लेकर। तो यहाँ पर ये चर्चा हमेशा होती ही रहती है। तो इसके ऊपर यहाँ पे बोला गया है जो चाइना का क्लेम है बेसिकली यहाँ पर इसका कोई बेसिस वगैरह नहीं है, उसके बारे में आप एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, प्लस इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं है। और यहाँ पर क्या है कि आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि जो टेंशन्स वगैरह हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ती हुई देखने को मिलेंगी इस चाइना के साथ, और साथ ही साथ जो बहुत सारी और भी कंट्रीज़ हैं चाइना के साथ साथ, जैसे कि फिलीपींस हो गया, इन दोनों के साथ बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट रहते हैं साउथ चाइना सी को लेकर। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। चाइना, फिलीपींस हो गया, मलेशिया, ब्रुनई, ताइवान, वियतनाम, इन सभी के साथ यहाँ पे, और ये सभी कंट्रीज़ जो है नहीं चाहती हैं चाइना बार बार इंटरफेयर करे, लेकिन यहाँ पर चाइना करता क्या है, इन साउथ चाइना सी के अंदर बार बार इंटरफेरेंस दिखाएगा, इन कंट्रीज़ के अंदर घुसने की कोशिश करता है। इनफैक्ट यहाँ पर इंडिया के अंदर ही ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, तो फिर दूसरी कंट्रीज़ के साथ भी ये तो होता रहता होगा। देन उसके बाद यहाँ पर यूएस और चाइना के रिलेशंस के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन किया गया है। यूएस और जो चाइना के रिलेशंस हैं वो काफ़ी हद तक आज के टाइम पर ख़राब आपको देखने को मिलेंगे। प्लस यूएस जो है बार बार मुद्दा उठाता है एक चीज़ के ऊपर कि जो चाइना है वो ह्यूमन राइट वॉयलेशन कर रहा है। ह्यूमन राइट वॉयलेशन बेसिकली दो जगह पर देखने को मिल रहे हैं, एक है हांगकांग वाला रीजन और दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट है वो है सिंजियांग वाला रीजन। ठीक है, जिनजियांग वाला रीजन के अंदर जो उइगुर मुस्लिम्स हैं, ठीक है, उनके ऊपर जो चाइना है वो बहुत ज़्यादा अत्याचार करता है, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। ठीक है, बहुत ज़्यादा उनको परेशान किया जाता है, बहुत ज़्यादा उनके उनके साथ इल ट्रीटमेंट किया जाता है। उसके बाद हांगकांग के अंदर भी जो है ह्यूमन राइट वायलेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो यह जो है इस प्रकार का मुद्दा जो है यूएस से बार बार उठाता रहता है, जिसकी वजह से चाइना जो है काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी रहता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इनके इंटरनेशनल लेवल पर ये देखने को मिल जाती हैं। देन उसके बाद आता है एक नेक्स्ट आर्टिकल, देखो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बाइडन और कदमिनी, ठीक है, एक कदमी, तो इन दोनों ने मिलकर अपनी एक डील साइन कर ली। एक तरीके से डील को आप कह सकते हो कि एक डील जो पहले वाली थी उसको एंड कर दिया है। अब यहाँ पे डील क्या थी इसको हम लोग डिस्कस करते हैं, अच्छे से समझना इंपॉर्टेंट है। तो यूएस के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, प्लस इराकी प्राइम मिनिस्टर है मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा अल कदमी। अब इन्होंने एक एग्रीमेंट सील किया था मंडे में। अब एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो एग्रीमेंट है फॉर्मली क्या है, ending the US combat mission in Iraq. अब ये कहोगे ये क्या मुद्दा है, जो अफगानिस्तान का मुद्दा है बिल्कुल वैसा ही मुद्दा है। क्या है, यूएस के ट्रूप्स आपको इराक के अंदर भी देखने को मिलेंगे। अब वहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो आईएस है, ठीक है, आईएसआई है, तो ये वहाँ पे उन लोगों से टैकल कर रहे हैं यूएस के ट्रूप्स। ठीक है, तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि तो उस उसको लेकर चर्चा हो रही है कि यूएस जो है अपना जो भी मिशन है उसको एंड करेगा। ठीक है, एंड करेगा तो उसी को लेकर चर्चा हो रही है कि साल 2021 के अंदर यूएस अपना जो आप कह सकते हो कि जो भी मिशन चल रहा है, यूएस कॉम्बैट मिशन चल रहा है इराक के अंदर, उसको एंड करेगा। ठीक है, हालांकि यहाँ पे बोला यह जा रहा है एंड करने के बाद भी जो अमेरिकन फोर्सेस हैं वो ऑपरेट करेंगी वहाँ पर।
एक एडवाइजरी रोल की तरह पर। ये जो एग्रीमेंट है बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो इराकी गवर्नमेंट है, अब यहाँ पर होगा क्या, चांसेस ये हैं कि जो बगदाद है उसके लिए एक बूस्टअप देखने को मिलेगा। प्लस यहाँ पे बोला गया है जो मिस्टर कदीमी हैं, इन्होंने एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा प्रेशर वगैरह फेस किया है ईरान अलाइंड पार्टीज़ के थ्रू कि ऐसा कदम उठाने पर। और फिर उसके बाद मिस्टर बाइडन और मिस्टर कदीमी दोनों ने मिलकर एक ओवल ऑफिस में इनकी मीटिंग हुई थी, plus face to face talk हुआ। Then उसके बाद यहाँ पर ये पूरा का पूरा डील हुई है। अब यहाँ पे क्या है, देखो यूएस का जो भी रोल है इराक के अंदर ये अवेलेबल होने वाला है। प्लस अभी के लिए क्या क्यों अवेलेबल था, तो अभी के लिए जो आईएसआईएस है, ठीक है, आईएसआईएस अब इसको टैकल कर रहा था, इनसे डील कर रहा था। तो आज के टाइम पर जो है करेंटली अगर हम बात करें 2500 यूएस ट्रूप्स हैं इराक के अंदर जो कि फोकस कर रहे हैं, जो इस्लामिक स्टेट है उससे टैकल कर रहे हैं, ठीक है। जैसा अफगानिस्तान के अंदर सिचुएशन है उसी प्रकार की यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो अभी फ़िलहाल देखते हैं क्या सिचुएशन आने वाले टाइम पर देखने को मिलती है, क्या यहाँ पर यहाँ से भी जो है यूएसए विड्रॉ करता हुआ नजर आएगा, ठीक है, एक तरीके से। तो उसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करते रहेंगे। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में आपको ध्यान रखनी है। Then उसके बाद आता है एक छोटा सा आर्टिकल जहाँ पे बोला गया है जो नाटो के चीफ हैं उन्होंने यहाँ पर ज़्यादा फोकस किया है, ज़्यादा यहाँ पर जोर दे रहे हैं कि जो अफ़गानिस्तान है उसके रिगार्डिंग एक सेटलमेंट होना चाहिए, निगोशिएटेड सेटलमेंट होना चाहिए अफ़गानिस्तान के अंदर। तालिबान हो गई, अफ़गानिस्तान सरकार हो गई, आपस में बातचीत कर कर वहाँ पर शांति बैठानी चाहिए, ऐसा यहाँ पर बोला गया। देखो हर कोई यही चाहता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर आज के टाइम पर एक पीस जो है वो मेंटेन होता हुआ हम लोग को नज़र आए। ओके, तो देन उसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग पढ़ते हैं आगे तो यहाँ पर पेज नंबर ट्वेल्व पर आते हैं, दैट इज़ बिजनेस सेक्शन. देखेंगे इकोनॉमी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट आर्टिकल को। तो हुआ क्या है, यहाँ पर जो पार्लियामेंट्री कमेटी है इन्होंने बोला यह है कि जो भी एमएसएमई है यानी कि माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, इनके ऊपर ज़्यादा फोकस आज के टाइम पर देखने को मिलेगा नहीं, इनको ज़्यादा एक तरीके से रिलैक्सेशन मिला नहीं है। तो काम ये करना है कि इनके आ, इनको जो ये एमएसएमई सेक्टर है इसको बूस्टअप करना है, जो कैश फ्लो है वो एक तरीके से वो बढ़ाना पड़ेगा हम लोग को माइक्रो स्मॉल यूनिट्स के लिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ऐसा पार्लियामेंट्री पैनल ने बोला है। इन्होंने यहाँ पर सरकार को पहली बात तो पुल अप किया, सरकार को बोला कि आप लोग एक इनएडिक्वेट रिलीफ मेजर्स दे रहे हो, इतना अच्छा रिलैक्सेशन मिला नहीं है माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को। और आप कह सकते हो खासकर ये कोविड नाइन्टीन वाला जो समय है इसके अंदर, तो इसी को लेकर चर्चा ये है कि आने वाले टाइम पर जो भी कैश फ्लो वगैरह है वो थोड़ा सा और बढ़ता हुआ नजर आएगा, खासकर एमएसएमई के लिए। तो ऐसी चीज़ें हम लोग देख सकते हैं। नाउ एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगी, जो ये एमएसएमई है ये एग्जैक्टली क्या है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज है। तो यहाँ पे ध्यान ये देना है इंडिया के अंदर क्या इसका सिग्निफिकेंस है। तो जो एमएसएमई है बेसिकली एक सेकंड लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है एग्रीकल्चर सेक्टर के बाद, ठीक है। तो एमएसएमई के अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट वगैरह देखने को मिलता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रोज़गार वगैरह जनरेट करते हैं। लगभग 11 करोड़ लोगों का रोज़गार यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे चाहे वो लो कैपिटल और टेक्नोलॉजी रिक्वायरमेंट्स हो सभी जगह पर। देन उसके बाद बोला ये गया है थर्टी परसेंट जो कंट्री की जीडीपी है, मतलब हमारी हाफ ऑफ द कंट्री का एक्सपोर्ट हो गया, तो वो सारी चीज़ें जो है एमएसएमई इसके अंदर कंट्रीब्यूट करता हुआ नजर आता है। प्लस जो भी हमारा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो गया रूरल एरियाज़ के अंदर, उन सब के अंदर प्रमोशन करने का, उन सबको प्रमोट करने का, आगे बढ़ाने में भी मदद जो है कौन करता है, एमएसएमई ही करता है, ठीक है। तो साथ ही साथ यहाँ पर आप कह सकते हो एमएसएमई का बहुत बड़ा रोल देखने को मिलेगा खासकर इंडिया के अंदर। इनफैक्ट यहाँ पर बोला यह जाता है कि जो इंजन है, एक, एक तरीके से जो नेशन है, नेशन का ग्रोथ इंजन बोला जाता है एमएसएमई को। तो ये जो छोटे छोटे एंटरप्राइजेस हैं ये काफ़ी बेहतरीन तरीके से आज के टाइम पर वर्क करते हुए नजर आएंगे और इनको और ज़्यादा मजबूत करने की काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है, ठीक है। यहाँ पर उसी वजह से पार्लियामेंट्री कमेटी ने बोला यह है कि जो एमएसएमई है इसके ऊपर एक लार्ज इकोनॉमिक पैकेज यहाँ पर देखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अब ये था एक और आर्टिकल। ना इसी के साथ हम लोगों के जो भी छोटे छोटे आर्टिकल थे वो ख़त्म होते हैं। अब हम चलते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन पर। हमारा एक पिछला एडिटोरियल भी रह गया था, उसको भी हमें डिस्कस करना है कल वाला, ठीक है। मैंने आपको बताया होगा एमिग्रेशन बिल वाला, वो भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे आज। नाउ आते हैं पेज नंबर सिक्स के ऊपर, देखेंगे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो पहला एडिटोरियल देखो, वही पकाऊ एडिटोरियल आ चुका है अफगानिस्तान के ऊपर पूरा का पूरा, और हम लोग काफ़ी दिनों से मतलब दो हफ्तों से डिस्कस करते हुए लगातार नज़र आ रहे हैं। और कल हमने काफ़ी डिटेल में पूरी की पूरी इसकी हिस्ट्री कवर करी थी, तो आप लोगों ने कल वाला वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखना। अगर वीडियो में टाइम बचता है तो मैं फिर से यहाँ पर इस थोड़ा बहुत बताऊँगा इसके बारे में। फिलहाल अभी हम लोग पहले जो हमारे प्रायोरिटी के ऊपर एडिटोरियल्स है उनको डिस्कशन करेंगे, ठीक है, उनको देखेंगे। टूनिशिया के अंदर क्या क्राइसिस चल रहे हैं उसके बारे में जानेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर जो टीचर्स हैं उनका क्या यहाँ पर कंडीशन है और यहाँ पर उसी को लेकर चर्चा करी गई है। खासकर तमिलनाडु के अंदर यहाँ पे सिचुएशन काफ़ी बेकार है, उसके बारे में जानेंगे। देन उसके बाद एक आर्टिकल आता है छोटा सा ये वाला, ठीक है, ज़रूरत है हम लोग को एंटी ट्रैफिकिंग लॉ की, मतलब जो है बच्चों को या फिर आप कह सकते हो जो भी इनको बच्चों वगैरह को इधर से उधर करा जाता है, ठीक है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग देखने को मिलती है और फिर उनके साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव, बहुत भेदभाव क्या कहेंगे, बहुत ज़्यादा अत्याचार होता है। तो इसको टैकल करने के लिए यहाँ पर क्या है हमारे पास, तो इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। प्लस उसके बाद एट the last हम लोग बात करेंगे जो हमने कल एक आर्टिकल छोड़ा था एमिग्रेशन बिल के बारे में, ठीक है, तो उसका डिस्कशन भी हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में करने वाले हैं। पहले हम लोग समझते हैं टूनिशिया के अंदर क्या क्राइसिस चल रहे हैं, बट क्राइसिस को समझने से पहले हमें मैप में टूनिशिया को देखना पड़ेगा। तो चलते हैं मैप में देखते हैं, ये है इंडिया का मैप और इंडिया के कंपैरिजन में चलना है हम लोग को वेस्टर्न साइड में, और वेस्टर्न साइड में चलेंगे तो यहाँ पर नज़र आएगा टूनिशिया। ओके, ये वाली कंट्री है टूनिशिया, इसके आसपास के नेशंस आप देख सकते हो। नीचे आपको अल्जीरिया देखने को मिलेगा, इधर लीबिया हो गया, इधर हो गया मेडिटेरेनियन सी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मेडिटेरेनियन सी के ऊपर जो है UPSC बहुत सारे क्वेश्चन पूछ चुका है, उसके बारे में ध्यान रखना है। मेडिटेरेनियन सी इंपॉर्टेंट है। मेडिटेरेनियन के बाद जब आगे चलोगे तो यहाँ पर आपको टायरेनियन सी भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। फिलहाल टूनिशिया की लोकेशन I hope आप लोगों ने देख ली होगी। अब ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में टूनिशिया देखने को मिल जाएगा, क्यों? क्योंकि वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहा है। प्लस अभी हाल ही में हुआ क्या है, जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने वहाँ की सरकार को बर्खास्त कर दिया है। एक तरीके से जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हो गए, हेल्थ मिनिस्टर हो गए, पूरी की पूरी गवर्नमेंट को बर्खास्त कर दिया है। प्लस वहाँ की जो पार्लियामेंट है उसको तीस दिन के लिए बंद कर दिया है।
और इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा आने वाले टाइम पर, ऐसे वहाँ के प्रेसिडेंट का कहना है। ठीक है, जैसे हमारे यहाँ चीज़ें होती हैं, जैसे वहाँ पे हमारे यहाँ प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, हेल्थ मिनिस्टर है, उसी प्रकार से ये सारी चीज़ें भी देखने को मिलेंगी। अब ये मुद्दा क्या है, मतलब रीज़न क्या है, क्यों ये सारी चीज़ें हो रही हैं? बवाल है कोविड नाइन्टीन का। कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पर ये प्रोटेस्ट हो रहा है। लोगों का कहना है यहाँ पे सरकार ने कोविड नाइन्टीन को सही से मैनेज ही नहीं किया है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पे वैक्सीनेशन देखने को नहीं मिलेगा। लगभग उन्नीस बीस लाख लोगों की आबादी और उसमें भी यहाँ पर जो वैक्सीनेशन है वो अभी तक सिर्फ एक से डेढ़ परसेंट तक पूरा हुआ है। तो आप समझ सकते हो वहाँ पर दिक्कत है, ये तो देखने को मिलेंगी। प्लस उसके बाद यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन ये भी है कि देखो हुआ क्या था, अभी जब ईद सेलिब्रेट करी गई उसके बाद यहाँ पर वहाँ की जो सरकार है उन्होंने बोला कि ईद के बाद हम लोग इस पर्टिकुलर एरिया पे वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवाएंगे, ऐसा यहाँ पर बोल दिया गया। जब सब लोग गए तो वहाँ पे वैक्सीन थी ही नहीं, तो वैक्सीनेशन कैसे प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो भारी भरकम प्रोटेस्ट हुआ है तो आप कह सकते हो उसके बारे में यहाँ पे चर्चा हो रही है। फिर प्रोटेस्ट हुआ, बवाल हुआ, देन उसके बाद क्या हुआ कि देखो जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे, प्राइम मिनिस्टर थे वहाँ के, तो उन्होंने क्या किया, हेल्थ मिनिस्टर को हटा दिया। उन्होंने बोला हेल्थ मिनिस्टर से ही चीज़ें मैनेज नहीं हुई। तो प्रेसिडेंट ने जैसी ही सारी चीज़ें देखी, प्रेसिडेंट ने क्या करा, प्राइम मिनिस्टर को भी हटा दिया। <laughs> ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली है। अब अच्छे से समझना, मैं आपको थोड़ा सा स्ट्रक्चर बना के समझाता हूँ। वहाँ के यानी कि जो टूनीशिया है वहाँ के एक प्रेसिडेंट हो गए, देन उसके बाद यहाँ पर एक प्राइम मिनिस्टर हो गए, उसके बाद यहाँ पर हेल्थ मिनिस्टर हो गए। इन दोनों के, इन तीनों के बीच का ये मामला देखने को मिलेगा। हुआ क्या था, जो वहाँ के हेल्थ मिनिस्टर हैं उनको हटा दिया गया, किसके द्वारा, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। और जो ये हेल्थ मिनिस्टर हैं ये काफ़ी ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड हैं किसके, towards the prime minister of the Tuni sorry president of the Tunisia. जो प्रेसिडेंट हैं उनके काफ़ी ज़्यादा क्लोज रिलेटिव हैं, इनके काफ़ी मतलब काफ़ी खास हैं ये हेल्थ मिनिस्टर। अब जैसे यहाँ पे वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने इनके हेल्थ मिनिस्टर को हटाया तो प्रेसिडेंट ने क्या करा, जाकर इसको भी हटा दिया, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर को भी हटा दिया और बोल दिया वहाँ की सरकार को बर्खास्त करो और तीस साल सॉरी तीस दिन के लिए यहाँ पे पार्लियामेंट को बंद कर दिया है। प्लस उसके बाद यहाँ पे बोला यह है कि पूरी गवर्नमेंट की गलती है, ऐसा नहीं है सब एक ही पर्टिकुलर बंदे को यहाँ पर तुम करोगे, सबकी गलती है और सबकी गलती की वजह से कोविड का मिसमैनेज हुआ है। तो ये कंडीशन टूनीशिया के अंदर देखने को मिली है। देन उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की, तो यहाँ पर चर्चा हो रही है weighing down the private unaided college teacher. अब यहाँ पर देखो जो भी प्राइवेट कॉलेज हैं उनके टीचर ने काफ़ी बुरी तरीके से सफ़र किया है। इनफैक्ट इस कोविड नाइन्टीन के टाइम पर एक सर्वे हुआ है तमिलनाडु के अंदर, जहाँ पे पता यह चला है टीचर्स की वर्किंग कंडीशन काफ़ी ज़्यादा बुरी है। इनफैक्ट टीचर्स को यहाँ पर पढ़ाने के बजाय दूसरा काम भी करना पड़ा है, ऐसा यहाँ पर तमिलनाडु के सर्वे ने बताया है। इस पैंडमिक के टाइम पर ये सारी चीज़ देखने को मिली हैं। कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के बारे में चर्चा हो रही है। कोविड नाइन्टीन पैंडमिक ने जो है सारे सेक्टर को बुरी तरह से हिट किया, ठीक है। उसमें यहाँ पर एक एजुकेशन सेक्टर भी है। एजुकेशन सेक्टर तो हालांकि थोड़ा बहुत ग्रो हो रहा था, जो भी स्कूल्स कॉलेजेस हैं ये लोग अपनी ऑनलाइन एजुकेशन कंडक्ट करा रहे थे, फीस ले रहे थे, तो यहाँ पर ये कहीं ना कहीं जो है एजुकेशन सेक्टर आपको चलता हुआ नजर आएगा। फीस वगैरह इन्होंने काफ़ी कलेक्ट करी हैं, ठीक है।
हर चीज़ के ऊपर फ़ीस का यहाँ पर कलेक्शन देखने को मिला है। लेकिन एक सर्वे और जो फाइंडिंग हुई है उसमें क्या क्या हुआ है, जो प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं इनका जो रेवेन्यू है एक तरीके से वो आपको फिर भी एक तरीके से काफ़ी ऊंचा देखने को मिलेगा नहीं। चलो पैंडमिक की वजह से हिट हुआ है फिर भी इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी अगर हम कंपेयर करें दूसरे सेक्टर से तो यहाँ पर रेवेन्यू थोड़ा बहुत जनरेट हुआ है। लेकिन फिर भी अगर हम लोग बात करें नोवल कोरोना वायरस पैंडमिक ने जो है सिचुएशन काफ़ी बुरी तरह से रख रखी है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि जो भी इन प्राइवेट कॉलेजेस के टीचर्स हैं उन्हें यहाँ पर सबसे ज़्यादा दिक्कत हुई है, उनको सैलरीज वगैरह मिली नहीं है। प्लस यहाँ पे क्या हुआ है कि उसके साथ साथ उन्होंने एक दूसरा काम करने की कोशिश करी है, अपनी फैमिली को कैसे पालेंगे, ठीक है, यहाँ पर अगर दूसरा काम नहीं करेंगे तो। एक एग्जाम्पल दे रखा है असिस्टेंट प्रोफेसर असिस्टेंट प्रोफेसर का तमिलनाडु के अंदर, जो कि एक तरीके से पे कट पे चल रहे थे, उनकी जो सैलरी वगैरह वो काफ़ी हद तक कट करी जा रही थी इस पैंडमिक के दौरान पे। तो उन्होंने जो है दूसरी जॉब करी है, एक तरीके से बहुत बुरी जॉब करी। देन उसके बाद आप कह सकते हो कि ये चीज़ें क्रिएट हो रही हैं आज के टाइम पर। उसका सर्वे के अंदर लगभग आप कह सकते हो 194 टीचर्स का सर्वे किया गया है और 194 टीचर्स के सर्वे के अंदर पता यह चला है कि वो सब के सब कहीं ना कहीं अफेक्टेड देखने को मिलेंगे, खासकर ये जो जो प्राइवेट सेक्टर से जुड़े पड़े हैं एजुकेशन सेक्टर में उसके थ्रू। उसके बाद यहाँ पे फाइंडिंग्स ये बताती हैं कि इस पैंडेमिक से पहले भी जो ये प्राइवेट अनएडेड कॉलेज टीचर्स थे इनको बहुत कम सैलरीज मिलती थी, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा कम सैलरीज प्रोवाइड करवाई जाती थी और यहाँ पे बोला जा रहा है कि इससे ज़्यादा सैलरी प्रोवाइड करवानी चाहिए। मैं आपको डेटा अगर टू द पॉइंट बताऊँ ना तो यहाँ पे बोला यह गया है कि लगभग जो भी प्रोफेसर हैं, एक क्वालिफाइड टीचर है वो लगभग पच्चीस हज़ार रुपये से थोड़ा सा कम पर महीना पा रहा था। उसके बाद यहाँ पर और जो थोड़े से इससे जो असिस्ट इन प्रोफेसर से थोड़े से नीचे हो गए, क्वालिफाइड टीचर से थोड़े से लोअर लेवल के हो गए, वो दस हज़ार रुपये से भी कम प्रति महीना पा रहे थे। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर क्या सिनेरियो देखने को मिला है। हालांकि अगर हम लोग पूरा का पूरा अगर इसका कैलकुलेशन करें तो किसी असिस्टेंट प्रोफेसर की जो मंथली सैलरी है वो सेवन्थ पे कमीशन एंट्री लेवल पर अगर आता है, सातवें कमीशन पर, तो उसकी जो सैलरी है वो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास होनी चाहिए। बट यहाँ पर आप देख सकते हो क्या कंडीशन आज के टाइम पर ये एजुकेशन सेक्टर के अंदर देखने को मिलेगी। इसी वजह से जो भी क्वालिफाइड टीचर्स हैं, जो भी यहाँ पर इंटेलिजेंट है, वो सब यहाँ पर रुकना ही नहीं चाहते हैं। वो सब जो है खासकर अब्रॉड चले जाते हैं, ठीक है, बाहर जाके यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पढ़ाते हुए नजर आएंगे, क्योंकि उन्हें सही सा पैकेज वगैरह यहाँ पे प्रोवाइड करवाया नहीं जाता है। हमने इस टॉपिक के ऊपर भी पहले काफ़ी सारे आर्टिकल्स कवर करें, एडिटोरियल्स कवर करें कि यहाँ पर जो बहुत सारे टीचर्स हैं वो जो क्या कर रहे हैं वो अब्रॉड जा रहे हैं, ठीक है। उसके पीछे का रीज़न यही देखने को मिलेगा, एक तो सबसे पहला हम लोग जो है पूरी फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड करवा पा रहे, दूसरा जो है यहाँ पर एक अच्छा खासा एक सैलरी भी नहीं प्रोवाइड करवा पा रहे हैं, ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। प्लस वर्किंग कंडीशन की अगर हम लोग बात करें तो वर्किंग लोड वगैरह काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर जो ये टीचर्स हैं वापस से देखो ये एक लाइन ना ये बहुत ज़्यादा रिपीटेड है इस आर्टिकल के अंदर कि टीचर्स सफ़र हुए हैं, सफ़र हुए हैं इस कोविड पैंडमिक से। और उसके बाद यहाँ पर ये जो रिपोर्ट है ये बताती है कि देखो तमिलनाडु के अंदर ये सारी चीज़ देखने को मिली है, प्लस और भी एरियाज़ के अंदर बात करें तो यहाँ पर इससे बुरे हाल हो सकते हैं तमिलनाडु के अलावा दूसरे स्टेट्स के अंदर।
लेकिन वहीं पे बात करें हम लोग कि एक ऑनलाइन जो एजुकेशन है, एक ये बर्डन की तरह रहा है, बर्डन सभी के ऊपर रहा है। इस कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक ने दिक्कत ये क्रिएट करी है, जो एजुकेशन है ये ऑनलाइन पहुंची, ऑनलाइन में टीचर्स के ऊपर भी बर्डन प्लस स्टूडेंट्स के भी ऊपर बर्डन, सभी के ऊपर यहाँ पर सबसे बड़ा बर्डन देखने को मिला है। आप तो कह सकते हो जब ऑनलाइन मोड में यहाँ पे एक तरीके से शिफ्ट होना है तो जो भी टीचर्स कई साल से ऑफलाइन पढ़ा रहे थे उनको काफ़ी दिक्कतें हुई हैं। प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि इस कैटेगरी के अंदर बिलोंग नहीं करते, जो कि यहाँ पर उनके पास एक इंटरनेट हो, ठीक है, लैक ऑफ रूम स्पेस देखने को मिलता है, क्वालिटी इक्विपमेंट्स कुछ भी है नहीं, ठीक है, तो यहाँ पर उसकी वजह से भी उन बच्चों को दिक्कत होती है। तो मतलब ऑनलाइन एजुकेशन तो एक बर्डन की तरह रहा है डेफिनेटली, ऐसा हम लोगों ने देखा भी है, तो ये दिक्कत तो है ही, ठीक है, जेन्युइन सी चीज़ है। देन उसके बाद यहाँ पर क्या है, सर्वे यहाँ पर ये बताता है, एक सर्वे जो है मैंने आपको बताया कि जो सैलरी वगैरह आई पहले तो बहुत ज़्यादा कट हुई है, ठीक है, पहले तो इन्हें थोड़ी थोड़ी मिल रही थी, लेकिन उसके बाद जो है जैसे जैसे यहाँ पे लॉकडाउन्स बढ़ते रहे हैं उसके बाद जो है सैलरी यहाँ पर इनकी और ज़्यादा कट डाउन कर दी गई है, इस खासकर प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। इसकी वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो कि कैसे यहाँ पे टीचर वर्क करेगा, लेकिन दूसरी जगह जाएगा भी कहाँ इस पैंडेमिक के टाइम पर, तो उसी वजह से यहाँ पर आज के टाइम पर ये लोग सबसे ज़्यादा बुरी तरह से सफ़र करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन उसके अलावा यहाँ पे बात करें सोल्यूशन क्या हो सकता है, तो इसको तमिलनाडु को कंपेयर किया गया है केरला के साथ। तो पता है यहाँ पर क्या है, मैंने आपको बताया तमिलनाडु के अंदर पैंडेमिक से पहले भी क्या है सैलरी, पच्चीस हज़ार रुपये महीना, ठीक है, दस हज़ार रुपये महीना यहाँ पर सैलरी देखने को मिलेगी जो भी क्वालिफाइड टीचर्स हैं। लेकिन उसी प्रकार से बात करें केरला के अंदर, तो केरला ने जो है अपने टीचर्स की सैलरी को फिक्स कर रखा है। केरला एक अल्टीमेट लेवल पर खेलता हुआ नजर आएगा आपको बहुत टाइम पहले से ही। 2018 के अंदर इन्होंने सैलरीज फिक्स करी, लगभग सत्रह सौ पचास रुपये हर दिन रखे, ठीक है, अगर हम लोग इसे महीना देखें तो लगभग तिरालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मंथ हो गए। एक स्टैंडर्ड सैलरी रखी है किसके लिए, गेस्ट लेक्चरर्स के लिए यहाँ पर स्टैंडर्ड सैलरीज रखी गई हैं। फिर उसके बाद हम लोग बात करें जो दूसरे और यूजीसी क्वालिफिकेशंस हो गए, या फिर और भी यहाँ पर आप कह सकते हो जो बिना यूजीसी क्वालिफिकेशंस के हैं उनके लिए सोलह सौ रुपये पर डे रखी है, मतलब चालीस हज़ार रुपये महीना रख रखी है। ये फिक्स्ड सैलरी है प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर। तो आप समझ सकते हो जो केरला है वो एक अलग लेवल पर खेलता हुआ नजर आएगा। तमिलनाडु को भी ये चीज़ें कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट करती करनी पड़ेगी, तभी जो है चीज़ें रिजॉल्व होंगी, ऐसा यहाँ पर देखने को मिलेगा। और उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की, तो यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है, चर्चा हो रही है, हमें ज़रूरत है एक एंटी ट्रैफिकिंग लॉ की, ठीक है। अब यहाँ पर ट्रैफिकिंग का मतलब बच्चों को अवैध तरीके से इधर से उधर किया जाए, ठीक है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग बच्चों नहीं, इसमें कोई भी हो सकता है, महिलाएं भी हो सकती हैं, तो यहाँ पर ट्रैफिकिंग देखने को मिलती है। अब जो ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग है बेसिकली अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइम है, लेकिन फिर भी आप देख पाओगे कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर इसी के केसेस देखने को मिलेंगे, फिर भी इसके ऊपर इतना फोकस किया जाता नहीं है। लेकिन अब यहाँ पर फोकस करने की बात करी गई है। यहाँ पर एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल दिया गया है, एक स्टोरी सुनाई गई है छोटी सी, आप लोग ज़रूर सुनना।
एक लड़की है सीता, थर्टीन इयर्स की थी, ठीक है, आप कह सकते हो थर्टीन इयर्स की थी, तो इसको ट्रैफिक किया गया, एक तरीके से इधर से उधर किया गया। इनके जो पेरेंट्स थे ये लोग एक टी गार्डन में काम करते थे आसाम के अंदर, ठीक है। अब एक तरीके से आप कह सकते हो टी गार्डन में काम करते तो थे, लेकिन इनकी बेटी को ट्रैफिक किया गया, एक तरीके से वहाँ से हटाकर न्यू दिल्ली के अंदर भेजा गया, ठीक है, एक तरीके से अवैध तरीके से पकड़ा गया, फिर उसका न्यू दिल्ली के अंदर भेजा गया। और आप कह सकते हो कि आ, किसी ने यहाँ पर इस लड़की को ख़रीद लिया, ऐसा यहाँ पर देखने को मिलता है। आप किसी ने ख़रीदा तो उसको एक तरीके से काम करवाया, खूब सारा काम वगैरह करवाया, और इससे क्या होता है कि जो है बच्चे का एक्सप्लॉयटेशन यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और उसके बाद आप कह सकते हो इसको वापस से रीट्रैफिक किया गया, एक तरह से जहाँ पे काम खत्म हो गया तो रीट्रैफिक किया गया, रेप किया गया, ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जब इन ये जो लड़की है इसके जो फादर हैं, तो साथ ही साथ फादर और यहाँ पर आई लिखा हुआ है जो ऑथर है, तो यहाँ पर इन लोगों ने मिलकर जैसे यहाँ पे इस गर्ल को फाइंड किया कि हाँ ये जो गर्ल है ये फंसी पड़ी है दिल्ली के अंदर किसी हाउस में, ठीक है। तीन साल बाद यहाँ पे पता चला इसके बारे में। तो यहाँ पर क्या हुआ कि और लड़की ने देखो यहाँ पर आप कह सकते हो लड़की जब उनको मिली है तो लड़की एक तरीके से एक दीवार के पीछे छुप गई और लड़की रोने लगी। और लड़की का कहना यह था कि मैं अपना चेहरा नहीं दिखा दिखा सकती अपने पिता को, क्यों? क्योंकि I am impure now. तो इस टाइप की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं आज के टाइम पर कंट्री में, जो कि काफ़ी ज़्यादा शर्मनाक चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और उसके बाद लड़की ने बोला है कि मैं खुद को मारना चाहती हूँ। तो ये इसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न क्या है? इसके पीछे का रीज़न है सबसे बड़ा ह्यूमन ट्रैफिकिंग। अगर ये ट्रैफिकिंग ऐसी होती रहेगी तो ऐसा सिनेरियो अब हमें बार बार देखने को मिलता रहेगा। ये एक रियलिटी है और यहाँ पे thousands of women, thousands of childrens की ट्रैफिकिंग देखने को मिलती है हमारे नेशन के अंदर। और इसी को लेकर अगर हम बात करें एक बिल की, सबसे पहले हमें ये पढ़ना है बचपन बचाओ आंदोलन का, ठीक है। एक वेरियस सिविल सोसाइटी ग्रुप्स है जिन्होंने इस कैंपेन को स्टार्ट किया गया था ताकि जो है हम लोग ह्यूमन ट्रैफिकिंग को कम से कम कर सकें, जो दिक्कतें हैं इसको कम से कम कर सकें। 2017 के अंदर सीता और जो थाउजेंड्स ऑफ सर्वाइवर्स हैं इनकी तरह जो है एक तरीके से आप कह सकते हो ये सब भारत भारत यात्रा पर मार्च करे, ठीक है। और एक तरीके से आप कह सकते हो कोशिश यही रही है, बार बार डिमांड हमने मांग करी है कि इस टाइप का लॉ होना चाहिए जो कि ट्रैफिकिंग को जो है टैकल करता हुआ नजर आए। और उसके बाद आप कह सकते हो मांग करने के बाद यहाँ पर चीज़ें थोड़ी बहुत इंप्रूव होती हुई नज़र आएंगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी हमारी सरकार ने अभी यहाँ पर ट्रैफिकिंग इन पर्सन को एक तरीके से ये रूल लेकर आई है, प्रपोज किया है। इसका नाम है exactly prevention care and rehabilitation bill 2021, यानी जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग है उसको कहीं ना कहीं रोका जाएगा, उसको टैकल किया जाएगा। बिल का मेन मकसद यही है कि ताकि टैकल किया जा सके सभी जो ट्रैफिकिंग है उसके एस्पेक्ट्स को, ठीक है। इसके अंदर यहाँ पर सोशल, इकोनॉमिक कॉज ये सब भी देखने को मिलता है। और प्लस यहाँ पे जो है जो भी ट्रैफिकर्स हैं, जो भी ये काम करते हैं उनको पनिशमेंट प्रोवाइड करवाई जाए, ठीक है। और बच्चों को जो है जो भी ह्यूमन्स है उनको प्रोटेक्शन दी जाए इस ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट में, ऐसा यहाँ पे लॉ ये देखने को मिलेगा।
अब यहाँ पे देखो ये चीज़ बोली गई है, चलो ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पर देखते हैं हम लोग ये बिल से हम लोगों को कितनी चीज़ें अचीव होती हैं आने वाले टाइम पर। लेकिन क्वेश्चन ये है, ये जो दिक्कतें हैं ट्रैफिकिंग की, ये कोविड के समय पर और ज़्यादा खतरनाक और ज़्यादा बदतर हो चुकी हैं। कोविड के टाइम पर क्या हुआ है कि जो भी स्कूल्स वगैरह हैं वो सब बंद देखने को मिले हैं और इनकी वजह से लगभग ट्रैफिकिंग और ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। लगभग बोला यह जा रहा है, लग आप कह सकते हो कि जो सरकार की एजेंसी है, गवर्नमेंट एजेंसीज़ ने बचाया है, रेस्क्यू किया है नौ हज़ार चिल्ड्रंस को ट्रैफिकिंग से पहले लॉकडाउन के बाद से। तो आप समझ सकते हो नौ हज़ार चिल्ड्रन को ट्रैफिकिंग से बचाया गया है, तो उसके बाद से आप समझ सकते होंगे कितनी ज़्यादा ट्रैफिकिंग एग्जैक्टली हुई ही होंगी। ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। पेंडेमिक के टाइम पर ये चीज़ें ज़्यादा इंक्रीज़ हुई हैं, तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग बेसिकली एक क्राइम है, लेकिन आज के टाइम पर इसके ऊपर इतना फोकस नहीं है, तो फोकस हम लोग को ज़्यादातर देना पड़ेगा क्योंकि ये भी एक अपने आप में बहुत बड़ी दिक्कत देखने को मिलेगी। इसने अपनी एक अलग से ब्लैक इकोनॉमी क्रिएट कर रखी है, जहाँ पर चाइल्ड लेबर को एक तरीके से बढ़ावा मिल रहा है, चाइल्ड मैरिज को बढ़ावा मिल रहा है, प्रोस्टिट्यूशन हो गया और एक तरीके से बॉन्डेड लेबर हो गए, फोर्स्ड तरीके से यहाँ पे भीख मंगवाई जाती है ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती करके, ड्रग रिलेटेड क्राइम्स हो गए, ठीक है। तो करप्शन, टेररिज्म, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी, तो इसको कहीं ना कहीं टैकल करना पड़ेगा और यहाँ पर ये हमारी पूरी पूरी कोशिश है कि हम लोग यहाँ पर इसको टैकल करें। सरकार को यहाँ पर इसके खिलाफ यहाँ पर कदम उठाना पड़ेगा जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग ये जो है seventy five year of seventy five year of independence को सेलिब्रेट करने वाले हैं अगले साल। तो यहाँ पर एक तरीके से एक बहुत बड़ा गिफ्ट हो सकता है कि हम लोग जो है एंटी ट्रैफिकिंग की तरफ पूरी तरह से बढ़ जाएँ और जो है ह्यूमन को एक तरीके से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएं, ठीक है। तो ये आपको इस एडिटोरियल के अंदर देखने को मिलेगा। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। नाउ हम लोग डिस्कस करते हैं अपना एक पिछला वाला एडिटोरियल। तो आपको मालूम होगा जो कल हमने एडिटोरियल्स डिस्कस किए थे वो हमने सभी डिस्कस कर लिए थे। सत्ताईस जुलाई का ये न्यूज़पेपर है, लेकिन हमने ये वाला आर्टिकल छोड़ दिया था। मैंने कहा था कि इसके ऊपर अभी रिसर्च और ज़्यादा करने की ज़रूरत है, बिल्कुल रिसर्च कर ली गई है और जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि इस आर्टिकल से निकाले जा सकते थे, प्लस मैंने ड्राफ्ट डाउनलोड किया जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की वेबसाइट है, वहाँ से मैंने ड्राफ्ट को डाउनलोड किया। वो लगभग काफ़ी ज़्यादा लंबा चौड़ा ड्राफ्ट था, चालीस पचास पेज का, वहाँ से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन निकाली है। Then उसके बाद आपके लिए यहाँ पर ये प्रिपेयर कर लिया है। अब देखो यहाँ पे क्या चर्चा हो रही है, एमिग्रेशन बिल के बारे में चर्चा हो रही है। एमि देखो यहाँ पे खासकर जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, होता है क्या, माइग्रेंट वर्कर्स क्या करते हैं, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जा रहे हैं या फिर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जा रहे हैं काम करने के लिए। तो भारत से भी बहुत सारे लोग जो है विदेशों में जाते हैं काम करने के लिए, गल्फ कंट्रीज़ के अंदर जाते हैं काम करने के लिए। लेकिन क्या होता है, उन लोगों का एक्सप्लॉयटेशन होता है, ह्यूमन राइट्स का हनन हो रहा है, उनके राइट्स का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, उनको बहुत बुरी तरीके से ट्रीट किया जा रहा है। इनफैक्ट यहाँ पे उनसे पैसा ले गए। हालांकि क्या है, देखो दूसरी कंट्री वाले को एक एम्प्लॉय की ज़रूरत है तो भले उसको पैसा वगैरह लगा के बुलाना चाहिए यहाँ से, लेकिन क्या हो रहा है कि ये जो भारत के अंदर ही लोग जो है काफ़ी पैसा प्रोवाइड करवा के इंडिया के अंदर एजेंट को पैसा देते हैं, फिर उसके बाद जो वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ पे विदेश के अंदर पैसा देना पड़ता है, then उसके बाद वो लोग काम कर पाते हैं। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है।
तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे बताया गया है। उसके रिगार्डिंग बोला है कि इस टाइप का हमारे इससे रिलेटेड ना हमारे पास एक एक्ट पहले ही है, उसका नाम है एमिग्रेशन एक्ट 1983। ये ठीक है, मैं आपको बताऊंगा ये क्या था। तो एक एक्ट पहले ही, लेकिन अभी एक नया बिल लेकर आया जा रहा है जिसको नाम दिया गया है एमिग्रेशन बिल 2021। अभी ये बिल है, आगे जाके पास होगा तो उसके बाद एक्ट बनेगा, लेकिन अभी के लिए जो ये बिल है इसमें बोला जा रहा है कि काफ़ी बेटर है पिछले वाले से, तो उसी को लेकर यहाँ पे कंपेयर किया है यहाँ पर ऑथर ने। अब यहाँ पे आप कह सकते हो लगभग यहाँ पे कई साल हो चुके हैं कि इस टाइप की चीज़ें देखने को मिलती हैं। होता क्या है, जो भी माइग्रेंट वर्कर्स हैं जो कि भारत से दूसरे कंट्री में जा रहे हैं, इनसे काफ़ी ज़्यादा चार्जेस लिए जाते हैं, ठीक है। एक तरीके से चार्जेस लेने के बाद इनको एक तरीके से non payment, under payment of wages देखने को मिलता है। पैसा लगा के बंदा जा रहा है यहाँ से, ठीक है, उनके साथ इल ट्रीटमेंट होता है और ख़ासकर बहुत सारे वर्कर्स की डेथ होती हुई नजर आ रही है अरब के अंदर, अरब गल्फ स्टेट्स के अंदर, वेस्ट एशिया के अंदर हार्ट अटैक से डेथ हो रही है, रेस्पिरेटरी फेलियर से डेथ हो रही है। वो सब आप कह सकते हो कभी ओवरलोड हो जाता है इनके ऊपर, कभी बुरी तरह से ट्रीट किया जा रहा है, उसकी वजह से यहाँ पर इनकी डेथ होती हुई नजर आएगी। ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। लेकिन अब इस आर्टिकल को हम लोग समझते हैं टू the point अच्छे से। हमने देखा जो ये इमिग्रेशन बिल है 2021, ठीक है, ये थोड़ा सा बेटर है ऐसा यहाँ पे बोला गया है अब जो पुराने वाला बिल है उससे। अब ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। कॉन्टेक्स्ट हमने समझ ही लिया है। अब हम समझते हैं पहले वाला बिल कौन सा था, क्योंकि पहले वाले बिल से ये वाला बिल बेटर है तो पहला वाला भी समझना पड़ेगा। इसका नाम है एमिग्रेशन एक्ट 1983। बेसिकली यहाँ पर ये जो लेबर माइग्रेशन है, यानी कि जो भी लेबर है, जो भी यहाँ पे मजदूर लोग इधर से उधर जा रहे हैं, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में, यानी भारत से दूसरी कंट्री में जा रहे हैं, उन सबको गवर्न कौन करता है? उन सबको गवर्न ही किया जाता था इस एमिग्रेशन एक्ट 1983 के थ्रू। नाउ ये जो एक्ट है बेसिकली ये एक तरीके से पूरा का पूरा मैकेनिज्म लेकर चलता है, पूरा का पूरा तरीका लेकर चलता है। इसमें क्या होता है, जो गवर्नमेंट सर्टिफाइड रिक्रूटिंग एजेंट्स होते हैं वो यहाँ पर हायर किए जाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर इन एजेंट्स के माध्यम से जो है उन सभी लोगों को भेजा जाता है। आपको मालूम होगा ना कि जो भी यहाँ पे आप कह सकते हो कोई वर्कर है जिसको विदेश में जाना है, तो पहले वो क्या करेगा, भारत के अंदर एक एजेंट से कांटेक्ट करेगा और उन एजेंट्स का कांटेक्ट किन से होता है, वो उन एजेंट का कांटेक्ट होता है वहाँ पे विदेशी कंपनी से, विदेशी एजेंसी से, जहाँ पर उसको भेजना है काम करने के लिए, ठीक है, किसी बंदे को भेजना है काम करने के लिए। तो क्या करती है, जो भी एजेंट होता है वो वहाँ पर फॉरेन कंपनी से भी पैसा लेता है, प्लस यहाँ पर भारत से जिसको भेज रहा है उससे भी पैसा लेता है। ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। ये दिक्कत भी है, उसके बारे में बताया गया। देन उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर अगर हम बात करें, लगभग 18 कंट्री देखने को मिलेंगी वेस्ट एशियन स्टेट्स के अंदर, साउथ ईस्ट एशियन स्टेट्स के अंदर, जहाँ पर सबसे ज़्यादा भारत के वर्कर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन क्वेश्चन ये है कि आज के टाइम पर जो ये एमिग्रेशन बिल 2021 है, इसके अंदर क्या इंप्रूवमेंट है। इसके अंदर पहला इंप्रूवमेंट ये है कि इन्होंने एक तरीके से पॉलिसी डिवीजन लेकर आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या है, एक तरीके से इन्होंने हेल्प किया है डेस्क और वेलफेयर कमिटीज़ के ऊपर, यानी कि ये लोग बनाएंगे क्या, इन्होंने बना रखी है अपनी वेलफेयर कमेटी, जो कि जो भी दिक्कतें होंगी वो रिजॉल्व करती हुई नजर आएगी।
उसके बाद यहाँ पर जो भी माइग्रेंट वर्कर्स हैं उसका प्री डिपार्चर ब्रीफिंग कंडक्ट किया जाएगा, पूरी तरह से यहाँ पर देखा जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कोई एजेंसी बुला रही है उसके पहले यहाँ पर प्री डिपार्चर्स देखा जाएगा, जाने से पहले यहाँ पर पूरी की पूरी ब्रीफिंग्स को कंडक्ट किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। अभी आपको समझ में नहीं आएंगे पॉइंट, अब समझ में कब आएंगे, अभी आगे रुक जाओ, ठीक है, धीरे धीरे। अब यहाँ पे हम लोग कवर करते हैं पहले इसकी कमियाँ को। जो ये एमिग्रेशन बिल है 2021 वाला, इसके अंदर काफ़ी कमियां भी देखने को मिली हैं। कमियां क्या है? पहली कमी यह है ह्यूमन राइट जो फ्रेमवर्क है उसके अंदर अभी भी आपको कमी देखने को मिलेगी। जैसा कि पहले हो रहा था, पहले भी जो माइग्रेंट वर्कर्स इधर से उधर जा रहे थे, दूसरी कंट्री में जा रहे थे, उनके प्रति जो है ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन हो रहा था। अभी भी यहाँ पर ह्यूमन राइट्स जो है काफ़ी हद तक लैक देखने को मिलेंगे, ह्यूमन राइट्स का एक्सप्लॉयटेशन देखने को मिलेगा। फिलीपींस के अंदर बात करें तो फिलीपींस के अंदर इतना ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि आज के टाइम पर अगर हम बात करें बहुत सारी वेरियस कंट्रीज़ के अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। उसके बाद यहाँ पर दूसरा सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या है, दूसरा सबसे बड़ी कमी क्या है इस बिल की, वो है वर्कर्स क्या करते हैं, अपने आप पैसा देते हैं, ठीक है, अपने आप यहाँ पर पेमेंट देनी पड़ती है उनको, सर्विस चार्ज करना पड़ता है, उसके बाद वो जा पाते हैं। जैसे मैंने बताया कि मान लो यहाँ पर दुबई के अंदर किसी को जाना है, ठीक है, यहाँ पर इंडिया हो गया, तो यहाँ से क्या है ये व्यक्ति जो है इसको दुबई में काम करने के लिए जाना है, तो वो क्या करेगा, भारत के अंदर पहले कोई एजेंट है जो, जो एजेंट है जिसका कॉन्टैक्ट यहाँ पर दुबई की किसी कंपनी के साथ होगा, ठीक है, जो कि यहाँ पे जॉब प्रोवाइड करवाएगा, तो जाकर इस एजेंट से मिलेगा, ठीक है, इस एजेंसी से मिलेगा। फिर क्या होगा, वो एजेंसी यहाँ पे कॉन्टैक्ट करेगी और ये एजेंसी का कॉन्टैक्ट रहता ही है इनसे, ठीक है। और क्या होगा, ये जो एजेंसी है बेसिकली इनको ज़रूरत होती है एम्प्लॉयर की, सॉरी एम्प्लॉय की, तो ये क्या करते हैं, ये लोग पैसा देंगे इसको, एम्प्लॉय मंगाएंगे, और यहाँ पर फिर क्या होगा, इस बंदे के पास यहाँ से तो पैसा आ रहा है, प्लस ये जिसको भेजेगा काम करने के लिए यहाँ पर, इससे भी पैसा लेता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पर ये जो सर्विस चार्ज वाला सिस्टम है ना, ये कहीं ना कहीं देखने को मिलता है, तो इससे भी कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ी दिक्कतें होती हैं। हालांकि ये जो सर्विस वाला प्रोविज़न है, ये जो हमारा जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है इसके अगेंस्ट में, क्योंकि ऐसी चीज़ें हम लोग यहाँ पे बोलते नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे बोला यह जाता है, जैसे मैंने आपको बताया दुबई में जाना है तो जो भी एम्प्लॉयर है जिसको यहाँ पे एम्प्लॉय चाहिए, जिसको काम करने के लिए चाहिए, उसी को खर्चा उठाना होता है, उसी को वीज़ा का खर्चा, एयर ट्रैवल, मेडिकल एग्ज़ाम, ये जितना भी खर्चा है वो सब इसको ही उठाना पड़ता है। लेकिन ऐसी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती नहीं है, जो काम करने जाता है उसी को यहाँ पर खर्चा देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर एक कमी के तौर पर बताई गई। देन उसके बाद एक तरीके से कमी सबसे बड़ी ये भी है जो वर्कर्स हैं, यानी कि देखो ये जो बिल आ रहा है इमिग्रेशन बिल 2021, अब इस बिल का कोई ना कोई भी यहाँ पे अगर कोई भी वर्कर वॉयलेशन करता है, कोई भी उल्लंघन करता है, तो उसके ऊपर यहाँ पे फ़ाइन लगा सकता है, ठीक है, लगभग पचास हज़ार रुपये का फ़ाइन लग सकता है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है, प्लस पनिशमेंट मिल सकती है। तो ये कहीं ना कहीं एक ना एक कमी देखने को मिलेगी। प्लस उसके बाद जेंडर के अंदर आपको आज के टाइम पर भी इन्होंने प्रॉपरली डिफाइन नहीं किया है, ठीक है। एक तरीके से वेमेन भी देखने को मिलती है, तो वेमेन के ऊपर इतना फोकस किया नहीं है, क्योंकि वेमेन भी जाती हैं और वीमेन के साथ भी काफ़ी अत्याचार देखने को मिलता है दूसरी कंट्रीज़ के अंदर, तो उनको कहीं ना कहीं अच्छे तरीके से डिफाइन करना पड़ेगा। तो ये कहीं ना कहीं इस बिल की कमियां हो गई हैं। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा जो इमिग्रेशन बिल 2021 है इसकी क्या कमियां हैं। इंप्रूवमेंट थोड़ा बहुत ये है कि इनके अंदर एक वेलफेयर कमेटी है जो कि दो भी दिक्कतें होंगी उनको देखेगी, देखते हैं कब तक दिक्कतें देखी जाएंगी। प्लस यहाँ पे जो माइग्रेंट वर्कर्स होता है उसके प्री डिपार्चर को कंडक्ट किया जाएगा। यहाँ पर ज़रूरत यह है जो मैन पावर एजेंसीज होंगी वो कंडक्ट करवाएंगी प्री डिपार्चर्स ब्रीफिंग्स को। जो भी माइग्रेंट वर्कर जाएगा उससे जाने से पहले ही जो है एक तरीके से उसके ऊपर थोड़ा बहुत काम किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। प्लस जो भी ब्रोकर वगैरह होते हैं, बीच के लोग हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी इंक्रीज होगी, ऐसा यहाँ पर बोला गया है इस बिल के अंडर। लेकिन ड्रॉबैक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ड्रॉबैक आपको ध्यान देना है। कंक्लूजन क्या निकल के आता है? कंक्लूजन ये निकल के आता है कि देखो हालांकि होगा बेटर ये वाला जो इमिग्रेशन बिल 2021 है ये 1983 वाले से बेटर तो होगा, लेकिन फिर भी यहाँ पर अभी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने इसके ड्रॉबैक्स जो है इसकी खामी, इसकी खूबियों से ज़्यादा खामियाँ निकाल दी हैं, तो इसके अंदर ड्रॉबैक्स काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं इसके बिल के ऊपर काम करने की अभी काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। I hope आप लोगों को सभी आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।